नमस्कार किशान भाईयों आपका प्रेम खेती यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम एक ऐसे छेतर में आये हुए हैं जहां पर एक ऐसी फसल की खेती की जाती है जिसका नाम है कंगनी ये बहुत पहले टाइम में इसकी फसल लगाई जाती थी जो हम लोग खेती करते थे लेगिन अब काफी समय से ये नहीं लग रही थी आप इसको लगाना फिर सुरू किया है और इसकी सबसे बड़ी बिसेस्ता ये है कि ये बहुत कम समय में तयार हो जाती है और इसमें है जो दो से धाई महिने का टाइम लगता है इसको एक बार बुबाई कर दी आती है ना तो इसमें बीमारी ज़्यादा आती है और ना ही इसमें कुछ ज़्यादा करना होता है कम लागत में ये तयार हो जाती है तो इस तरीके से ये फसल लगाई जाती है इसको यहां पर एक किसान भाई है जिन्होंने लगा रखा है उनसे हम जानकारी लेते हैं इसके बारे में कि वो कैसे तैयार किया इनको सरब का नाम क्या है सेवर अuğम कर ने आप शुम यहां परतां पर आप स्मय जो आपने फसल लगा रखी है क्या नाम ईचे आपने ग्टनियू तो यह एकितने दिन में तयार हो जाती है तो 2-2-2 महीं में यह त्यार हो जाती है अच्छा इसमें कोई बımary बगएर ब्लम य्मार जो इसकी पैदाबार एक उंडल तक हो गई दो धाई महिने में हमारी फसल त्यार हो गई तो यह लगभग कितने में बिग जाती है कम से कम तीन हजार जाता है तो आठ कुंटल हो गया अवाट चको 32,000 का हो गया धाई महिने में 32,000 की फसल हो गई आपको अचा बीज यह है जो आपने डालते इसमें तो बीज क्यारेट मिलता है वो भी चालिस पचास रुपे से कमने लेगा चालिस पचास रुपे किलो अच्छा यहां चेत्र में आप अगेले किसान ऐसे हैं जो आपने लगा रखी है और जैसे आपको विक्री के लिए कहां ले जाते हैं रामपुर के आजाते हैं तो इससे पहले आप लगाते थे कि आपने कहीं लगा हुआ देखा था किसान थे जन्होंने यह कंगनी की फसल लगा रखी ती जो बताया कि धाई मेहीने में यहोधी आप भी यसे लगाना चाहते हैं तो आप भी से लगा सकते हैं अच्छा इसका टाइम होता इसी समय लगा सकते हैं उसकी अरो किया जाएगी असकी दो दो फसाल ले सकते हैं इसको clear होتी ए में फसाल लेकर यहां कि यह ए हम नinky मेंосто i इस तरीके से ये फसल आपको दिखाया ये लगी हुई है आप जोगर इसे लगाना चाहते हैं तो आप भी लगा सकते हैं इसका नाम कंगनी है आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंड करें थैंक्यू धन्यवाद